दोस्तों नवस्कार स्वागत है अब सभी का आभी की चैनल उशा की किरन में दोस्तों आज हम बात करेंगे Tata Motors की सांदार LPT 2818C के बारे में और इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम आपको बताएंगे कि हमारे जो सर्माजी है इंदोर में इनका काफी बड़ा ट्रांस्पोर्ट का बिजनिस है इस गाड़ी को खरीदे के लिए आये है इस गाड़ी की सर् करेंगे कि आप क्या करते हैं आपका क्या ब्रक है क्या बिजनिस है मेरा नाम महेश शर्मा है इंदोर में मेरा ट्रांस्पोर्ट का व्यशा है विगत 15 सालों से है वो मेरे पास काफी गाड़ियां 31,42,42, जो काफी बजन लेके चलती है गाड़ी 25,30,35 की गाड़ियां अविलेबल है काफी समय से कुछ गाड़ी में कम बजन की गाड़ी के लिए तलास में भूम बराता तो 28-18 गाड़ी मुझे काफी बहतर लगी दूसरी गाड़ी के पेक्षा इसलिए गाड़ी को देखने लेने आता है तो आपने काउल ही लेना क्यों समझा इसका के बना सकते हैं और का दोनों का अटेश्मेंट उससे बहतर है उसका होता है आपके कहरें का मतलब यह है कि सिगना के अगर हम खरीदते हैं तो हम कई ना कई बांड़े हो जाते हैं कि हम अपने उसके अंदर कुछ कर नहीं सकते हैं और जो काउल चेसे सम लेंगे तो इसके अंदर जो हम अपनी बॉडी का के बिन का किस तरह से निर्मान करवाई है वह आपको यहापर फ्रीडम मिल जाती है तो सर्मा जी आपको बहुत-बहुत बदाईया है नई गाड़ी लेने के लिए और कुछ आप कहना चाहें इस गाड़ी के बारे में तो आप बताईया हैं और कि सब्राइब का wz और बारे मैं बारे में चलाने की अपने मतलब इसका ट्रांसपोर्ट का जो काम करना कंटेनर को लिए यूज़ करना है इस गाड़ी का मतलब कहीं बाद करें लंबाई के इसाब से काफी इसमें हलका माल भी लोड होता है इसके जो हमारा इंजिन के बारे में आपने बताया मुझे की इसका काफी अच्छा मिलता है इंजिन साइलेंट है तो इंजिन को लेकर कि अब मतलब पूरी तरह से संतुस्त है हां बिलकुल क्योंकि आपके पास टाटा की और भी आलेटी गाडिया है पहले इस टेबनी के कि मेरे ख्याल से पंचर होते ही नहीं अब तो बहुत काफी हेवी टायर आ रहा है दूसरा सर्माजी अगर पीछे के हम और आपको जो है कुछ कमफट लगता है तो पीछे इसके अंदर सेंसर लगे हुए हैं यह जैसे गाड़ी आपकी जब आगे बहुत आगे जैसे मानलों सब्सक्राइब होते हैं यहां पर यह जैसे कि कोई चोटी मोटी गाड़ी आंदर एंट्री नहीं ले पाए और इसके जो सर्माजी इसका जो चैसिस के वारे में आपका कुछ विचार है तो बताईए कि चैसिस बेटर है इसका टाटा का है चैसिस है आल्रेड यह बारा को लेकि आपका कुछ कहना है तो कमानी बगेरा इसको कुछ भी करानी की जर्बत नहीं अपना जितना बजन यह कि इसके अंदर जो पास है 17-18 उसके अंदर इसको छेड़ने की या इसमें कुछ बढ़ाने की सफीसियंट है इसमें कुछ भी नहीं कराना बैसे सर इसका जो ज अगर बहुत ज्यादा एमर्जेंसी हो तो 24-25 तन भी भाले सकते हैं तो गाड़ी दोस्तों काफी मजबूत है काफी मजबूत चैसिस के साथ में है सर मैं आपसे एक चीज पूज़ना चाहा हुआ कि सर्माजी यह जो इसका फ्यूल टैंक है एस्टी पॉलीमर टैंक दिया जा रहा है गाड़ियों के अंदर इससे आपको क्या बेनिफिट हुआ है पहले का लोहे की तंकी आती थी तो उससे कच्चरा बगरा लोहे का काफी कट्टा होता था फ्यूल में कोई जंग लग जाता था तो उससे वह दोस्तों मैं बताना चाहता हूं कि इसके जो अपने इंजक्टर वगरा है उनकी लाइब भी हमारी बढ़ गई है दूसरा इसके अब उससे हमें कहले में अब चीज़ कहुं इंग जएकाएगा चाहता हूं पको इस podéisक्ता फैयू चाहता इडेー जो हमें लोड आते हैं या और बी कोई जैसे डाग पार्सल बगर आते हैं हैं तो दोस्तों सर्मा जी ने हमें अपना निकाल करके जो है काफी जानकारी दी है इंका जो है इंदोर के अंदर काफी बड़ा ट्रांस्कोर्ट का बिजनेस है जिसके अंदर बसर ने बताया 40-45 गाडिया हैं इनके पास में और मेक्सिमम आपके पास में टाटा की ही गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं तो हमारी दरब से आपके लिए बहुत शारी शुबकाम ना आए हैं सर और आपका हमारे चैनल पर इतना इंपोर्टेंट मैसेज दिया गया हमारे वीवर्स के दियेगा फिर में लेंगे किसी अन्य वीडियो के अंदर तब तक के लिए जैहिन जैबारत